Hello guys, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज फिर मैं आप लोग के लिए एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गाइस मैंने मटर ले लिया है, पनीर ले लिया है, इसके मैं छोटे छोटे टुकड़े करके इसको फ्राई कर लूँगी। और मैंने प्याज ली है, टमाटर लिया है, ग्राइंड करा हुआ गरम मसाला लिया है।
अभी एक पैन में हम तेल डालेंगे। तेल हम गर्म होने देंगे अच्छे से। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे पनीर। पनीर को आप हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। जब दोनों साइड से हमारा पनीर फ्राई हो जाएगा अच्छे से तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। पनीर को फ्राई करने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप ये याद रखें कि पनीर जब आप डालें तो आप तुरंत मत चलाएँ, थोड़ी देर रुक के पाँच मिनट बाद आप इसको चलाएँगे तो ये पनीर हमारा टूटेगा नहीं। देखिए हमारा एक भी पनीर टूटा नहीं है, पनीर हो चुका है। अब इसे हम सही से चला के, अच्छे से चला के इसको निकाल लेंगे। देखिए हमारा पनीर हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे अच्छे से तेल निचोड़ के। ये देखिए आपको दिख रहा है, देख सकते हैं आप कि कितना अच्छा कलर आया है। पनीर निकालने के बाद जो हमारा तेल बचेगा इसी में हम अपना नेक्स्ट स्टेप पूरा करेंगे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ ज़ीरा, तेज़पत्ता, इसको मैं ब्राउन कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी जो हमारी चॉप करी हुई अनियन। ये देखिए ये हमारी अनियन है, हम इसे लाइट ब्राउन कर लेंगे। तो प्याज तो हमारी लाइट ब्राउन हो चुकी है, तो अब हम इसमें डालेंगे मटर। तो मैं इसमें मटर डाल रही हूँ। अब मैं प्याज के साथ मटर को फ्राई कर लूँगी अच्छे से। यहाँ पे आप अपने गैस का फ्लेम लो कर दें और इसको अच्छे से मिला लें। अब मैं इसमें एक टीस्पून हल्दी डालूँगी, थ्री टीस्पून धनिया पाउडर एंड वन टीस्पून मिर्ची पाउडर। आप अपने हिसाब से भी कम ज़्यादा मिर्च कर सकते हैं। यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ अपने स्वाद अनुसार। उसके बाद मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी ताकि हमारा मसाला अच्छे से मिल जाए। ये देखिए मैंने मिला लिया, अच्छे से भून लिया है। आप इसको हल्का पानी डाल के भून सकते हैं ताकि हमारा मसाला जले ना। तो मैं यहाँ पे इसको लो फ्लेम पे पका रही हूँ ताकि हमारा चिपके ना। ये देखिए हमारी ग्रेवी थिक हो रही है। अब मैं इसमें डालूँगी टमाटो प्यूरी। तो मैंने यहाँ पे टमाटर चॉप कर लिए थे, अब मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको भी हम अच्छे से मिला के पका लेंगे, इससे हमारी ग्रेवी थिक हो जाती है। तो ये देखिए मैंने इसको मिला लिया, अच्छे से पका लिया है।
जब तक तेल ऊपर ना आ जाए तो हमारी ग्रेवी सही से पकती नहीं है। तो अभी यहाँ पे इस तेल तो छोड़ा नहीं है तो अभी हम इसको अच्छे से पकाएँगे। मीडियम लो पे आप पका सकते हैं। यहाँ पे मैं मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि हमारी ग्रेवी चिपके ना। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, अब मैं इसको मिला रही हूँ। आप देख सकते हैं। इस, इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हमारी मटर जब गल जाएगी तब इसमें हम पनीर डालेंगे। हमारी मटर हमारी मटर इसमें पक चुकी है, अब मैं इसमें पनीर डाल रही हूँ। पनीर डाल के मैं अच्छे से इसको मिला लूँगी और मैं इसको पंद्रह मिनट तक लो फ्लेम पे ऐसे ही छोड़ दूँगी। इसमें आप धनिया डाल सकते हैं ऊपर से अच्छे से अच्छे से सर्व कर सकते हैं। देखिए हमारे यहाँ पे पक चुका है, तीरा छोड़ दिया है। अब इसको हम लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक और पकाएँगे। देखिए आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी हो चुकी है, मटर भी गल गई है, पनीर भी गल गई है, पनीर तो ऑलरेडी गली होती है। ये देखिए हो हो चुकी है हमारी। अब इसे हम सर्व करेंगे। तो मैं यहाँ पे पनीर मटर निकाल ले रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है गाइस, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।
गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको भी कोई फेवरेट डिश है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, मैं आपके लिए नए वीडियो में ज़रूर से ज़रूर लेकर आऊँगी। और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, दुआओं में याद रखना।